हेलो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। दोस्तों यहाँ पर लेके आया हूँ डेली की तरह आपके लिए वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आप सभी को मालूम है कि मैंने तीन वीडियो आपको पहले ही कंप्लीट कर दिया। उस पर बहुत सारा आपका कमेंट आया कि और भी वीडियो बनाइए, इस तरह के क्वेश्चन बताइए, तो मैं आपको यहाँ पर भी लेके क्वेश्चन आ चुका हूँ। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और जो भी लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन से। पहला क्वेश्चन, यदि आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि यदि अंडर रूट पाँच बराबर दो दशमलव दो तीन छः है तो चार प्लस पाँच अंडर रूट छः प्लस दो अंडर रूट पाँच का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको मैंने आपको ऐसे क्वेश्चन को मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आप आसान तरीके से कर सकते हैं, लेकिन मैं जो आपको बताया था केवल इतना ही अंक था और यहाँ पर आपका दो अंक बढ़ गया। तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए बिल्कुल आसान विधि है दोस्तों। पहले आप यहाँ पर लिख देंगे चार को चार, प्लस चिन्ह है तो प्लस चिन्ह, और यहाँ पर पाँच है तो पाँच लिखेंगे, और यहाँ पर जो आपका मिलता है छः प्लस दो अंडर रूट पाँच, इसको देखिए कैसे आप लिख सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका। मैंने आपको बताया था दोस्तों पिछली वीडियो में, यदि आपको ऐसे क्वेश्चन दे दिया जाए तो आप क्या करेंगे, आप कोई ऐसा दो संख्या चुनेंगे जिसको यदि हम गुणा करें तो क्या आ जाए, पाँच आ जाए, और उसको हम जोड़ दें तो क्या आ जाए, छः आ जाए। तो ऐसी दो संख्याएं हैं दोस्तों, अर्थात पाँच और एक, ये आपका पाँच और एक है। अब इसको क्या करेंगे, सीधे अंडर रूट में कर देंगे, यदि प्लस चिन्ह है तो प्लस चिन्ह लगा देंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर किया हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर यदि आप एक को अंडर रूट में नहीं रखते हैं को तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और रखते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका देखिए, अब यहाँ पर क्या करेंगे, ये आपका पाँच और चार, ये इसको हम सेम उतार दिए हैं, और यहाँ पर अंडर रूट पाँच प्लस अंडर रूट वन हो गया। अब यहाँ पर नीचे देखिए चार को चार, और यहाँ पर पाँच का पाँच, और यहाँ पर आपका अंडर रूट पाँच है, और ये आपका आपका पाँच के इसमें जब गुणा करेंगे तो पाँच हो जाएगा, और इसमें पाँच का आप अंडर रूट पाँच में गुणा करेंगे तो आपका पाँच अंडर रूट पाँच हो जाएगा, ठीक है। अर्थात दोस्तों सिंपल बात में कहें तो ये जो आपका चार है चार उतर जाएगा, लेकिन ये जो आपका पाँच है, ये जो कोष्ठ में है, इसमें आपका क्या हो जाएगा, गुणा होगा। तो पाँच में यदि अंडर रूट पाँच में हम गुणा करेंगे तो पाँच अंडर रूट पाँच हो जाएगा, और प्लस यहाँ पर एक है, यहाँ पर देख सकते हैं यदि हम पाँच से गुणा करें एक में तो ये आपका क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने सिंपली उतार दिया है, आप देख सकते हैं गुणा करके। अब नीचे आते हैं, ये आपका पाँच और चार कितना हो जाता है, नौ हो जाता है। यहाँ पर मैंने लिख दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और अंडर रूट पाँच, और अंडर रूट पाँच का मान हमारा दिया गया है ऊपर, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो दशमलव दो तीन छः, ये आपका मान होता है अंडर रूट पाँच का, जो कि यहाँ पर मैंने लिखा है, और प्लस को यहाँ पर लिया दिया है, अर्थात पक्षांतर कर दिया है, तो नौ प्लस पाँच हो जाता है, और ये आपका अंडर रूट पाँच का मान हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए ये आपका नौ हो गया, और ये आपका पाँच गुणे दो दशमलव दो तीन छः, इसको गुणा करेंगे दोस्तों तो आपका आ जाएगा ग्यारह दशमलव एक आठ जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर बचा आपका नौ, अर्थात नौ प्लस ग्यारह दशमलव एक आठ शून्य, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस दशमलव एक आठ शून्य आ जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आपसे पूछ दिया जाए कि one upon under root three plus under root दो का क्या कीजिए, मान ज्ञात कीजिए, तो आप इससे को कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दो तरीके से बताने वाला हूँ, बिल्कुल आसान विधि, आप इस तरह भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए पहले यहाँ पर बेसिक यहाँ पर विधि आपको बताते हैं, उसके बाद आपको ट्रिक से बताएंगे, आप ट्रिक से आसान से भी लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप क्या करते हैं, प्रमेयीकरण करते हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर किया हूँ, देख सकते हैं। प्रमेयीकरण में क्या होता है, हर का चिन्ह बदल कर यहाँ पर अंश और हर में गुणा कर दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर किया गया, देख सकते हैं आप, चिन्ह यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस करके दोनों में गुणा कर दिया गया था, एक में भी और यहाँ पर नीचे पे भी। तो आपका क्या आ जाएगा, देखिए इसको जब आप गुणा करेंगे तो यहाँ पर सेम है, एक से गुणा होगा तो यहाँ पर सेम उतर जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली ज़रूरत है, क्या यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर माइनस है, जो कि हमारा सूत्र होता है यदि एक क्वेश्चन में ए प्लस बी और दूसरे क्वेश्चन में ए माइनस बी हो तो हमारा सूत्र होता है A square minus B square, जो कि यहाँ पर हमारा जो अंडर रूट तीन है ये हमको ए मान लेना है और जो यहाँ पर अंडर रूट दो है इसको हम क्या मान लेंगे, बी मान लेंगे। तो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, अंडर रूट तीन का स्क्वायर माइनस अंडर रूट दो का स्क्वायर, ठीक है, जो कि मैं यहाँ पर लिखा हूँ, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको एक बात को ध्यान रखना है, यदि आपका अंडर रूट थ्री का square minus under root two का स्क्वायर इस तरह का क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि स्क्वायर से रूट क्या होता है, कट जाता है। तो ये आपका स्क्वायर से आपका जो रूट है ये आपका कट जाएगा, तो आपका क्या बचेगा, तीन माइनस दो, और तीन माइनस दो मतलब कि एक, ठीक है, तीन में से दो जाएगा तो क्या बचेगा, एक बचेगा, जो कि मैं आपका यहाँ पर लिखा हूँ। और ये जो आपका ऊपर है ये सेम आपका क्या हो जाएगा, उतर जाएगा। अब बचा दोस्तों क्या, यहाँ पर आपका बचा under root three minus under root two upon एक, एक का कोई वैल्यू नहीं होता है, तो यहाँ पर हम ले लेंगे under root three minus under root two. Clear हो गया दोस्तों। यहाँ पर यदि हम एक से भाग भी देते हैं तो हमारा कितना आएगा, उतना ही आएगा। तो यही हमारा हो गया आंसर। अब दोस्तों देखिए इसको आप कैसे ट्रिक से सॉल्व कर सकते हैं, ट्रिक से भी सॉल्व करने को आपको बताऊंगा। चलिए आपको यहाँ पर ट्रिक से देख लेते हैं, यही सेम क्वेश्चन आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी आपका क्वेश्चन है one upon under root three plus under root two, और यहाँ पर भी आपका क्वेश्चन है कितना, one upon under root three plus under root two, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ट्रिक से आप कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर यदि आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए under root three plus under root two, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपका नीचे वाली संख्या है इसको आपको लेके जाना है ऊपर, बट आपको इस बात को ध्यान देना है कि जो यहाँ पर प्लस चिन्ह का है, यदि नीचे प्लस हो तो ऊपर जब हम लेके जाएंगे तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर हम माइनस कर देंगे दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं हमने कर दिया है under root three minus under root two और एक का एक जो है यहाँ पर एक का एक ही रहेगा। अब दोस्तों देखिए नीचे आपको यहाँ पर क्या ध्यान देना है, हरों का वर्गों का हम क्या करेंगे, अंतर कर देंगे। तो अंडर रूट तीन और प्लस अंडर रूट दो, तो ये आपका हो जाएगा तीन तीन वर्गों का अंतर, मतलब माइनस करेंगे तो तीन माइनस आपका दो हो जाएगा। तो तीन में से दो जाए कितना बचा, एक बचा। तो यहाँ पर हम एक लिखेंगे और यहाँ से आपका एक से एक क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो ये आपका बचता क्या है, under root three minus under root two बचता है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। यहाँ पर दोस्तों देखिए हमारा क्या आंसर आया, under root three minus under root two, और यहाँ पर हमारा क्या आंसर आया, under root three minus under root two. दोस्तों सेम है ना दोस्तों, इसलिए दोस्तों मैं यहाँ पर एक ट्रिक से बता रहा हूँ ताकि जो आपको आईटीआई में पूछा जाता है क्वेश्चन उसमें आपको सॉल्व करना नहीं रहता, केवल आपको ट्रिक लगाना रहता है। तो आपको इस तरह आप ट्रिक से लगाएंगे तो आपका समय भी बचेगा और उसमें दोस्तों कोई भी आपको कॉपी नहीं जांची जाती है, अर्थात जो आप हल करते हैं उसको नहीं दिया जाता है, केवल आप ट्रिक लगा दिए मतलब वो समझ गए कि आपको ये क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। तो आप ट्रिक से आसान तरीके से समय बचाकर आप इस तरह सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी पर मैंने कवर किया है दोस्तों। यदि आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि दो अपान अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट थ्री बराबर क्वेश्चन मार्क, तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे? वही तरीका हम अपनाएंगे, under root five minus under root three को हम क्या ले जाएंगे, ऊपर लेके जाएंगे। तो ये आपका हो जाएगा दो दो और क्वेश्चन में अंडर रूट पाँच प्लस अंडर रूट थ्री और पूरे के बटे दो। अब दोस्तों यहाँ पर दो कैसे आया, ये आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया कि हर के वर्गों का अंतर जो कि यहाँ पर पाँच है और यहाँ पर तीन है, तो पाँच माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इसी दो को मैंने यहाँ पर लिखा है। अब देखिए दो सौ आपका आपका दो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो बचा क्या, ये आपका बचा under root three sorry under root five plus under root three. तो ये आपका हो गया under root five plus under root three answer. Clear हो गया दोस्तों, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि वन अपान अंडर रूट नौ माइनस अंडर रूट आठ दिया गया हो, यदि आपको इसको सॉल्व करना हो तो कैसे सॉल्व करेंगे? सेम कंडीशन में रखेंगे दोस्तों, अर्थात उसी तरह हम हल करेंगे, नीचे वालों को लेके जाएंगे ऊपर, बट आपको ध्यान देखना है कि माइनस है तो क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर आपका अंडर रूट नौ माइनस अंडर रूट आठ है, तो ऊपर हम लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट नौ प्लस अंडर रूट आठ हो जाएगा। और नीचे हम क्या करेंगे, ये कैसे आपका एक आया है, तो देखिए यहाँ पर अंडर रूट नौ और अंडर रूट यहाँ पर आठ है, इसको हम वर्गों का अंतर निकालेंगे तो नौ माइनस आपका आठ हो जाएगा, तो कितना आएगा आपका, तो ये आपका आएगा एक, ठीक है, क्या आएगा, एक आ गया। और यहाँ पर भी आपका एक है, तो ये आपका एक, और यहाँ पर देख सकते हैं एक अंडर रूट नौ प्लस अंडर रूट आठ बटे एक, तो ये आपका एक से एक क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो बचा क्या हमारा under root nine plus under root eight, अर्थात यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर की under root nine plus under root eight. Clear हो गया दोस्तों, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि यदि अंडर रूट दो, जैसे जैसे दोस्तों यहाँ पर मैं क्वेश्चन लेके आऊँगा उस तरह आपको बढ़ाते चलूँगा ताकि आपको यहाँ पर बेसिक से संबंधित और भी ऊपर तक क्वेश्चन आपको समझ में आए बड़ा बड़ा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है, यदि अंडर रूट दो बराबर एक दशमलव चार एक चार दो तो सात बटे तीन प्लस अंडर रूट दो का क्या कीजिए, मान ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसको सिंपली इधर लिख देंगे हल करने के लिए। अब देखिए इसको हमको क्या करना है, यदि सात बटे तीन प्लस अंडर रूट दो दिया गया है, इसको भी हम सेम कंडीशन उसी तरह हल करेंगे। इसको क्या ले जाएंगे, ऊपर ले जाएंगे, तो क्या हमारा हो जाएगा सात कोष्ठ में अंडर रूट थ्री और ऊपर लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस तीन हो जाएगा, तो माइनस और अंडर रूट दो और पूरा का बटा सात। अब सात कैसा आया, यहाँ पर आपका तीन है और प्लस अंडर रूट दो, इसका वर्ग करेंगे तो तीन का वर्ग हम करेंगे दोस्तों तो नौ हो जाएगा, ठीक है, स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा आपका। और यहाँ पर आपका जो दिया गया है अंडर रूट दो, तो ये आपका अंडर रूट दो है तो ये आपका दो हो जाएगा, तो ये आपका नौ माइनस दो तो कितना आ जाता है आपका सात आ जाता है। तो सात से यहाँ पर आपका सात क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो बचा कितना अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट दो, तो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। यदि आप आगे बढ़ाना चाहे तो बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर आपका अंडर रूट दो का मान जैसे कि दिया गया है और यहाँ पर पूछ रहा है, तो यहाँ पर अंडर रूट दो का मान हमको मालूम है कितना दिया गया है एक दशमलव चार एक चार दो, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अंडर दो का मान इतना ही होता है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, तीन माइनस अंडर रूट दो, अंडर रूट दो का मान रख देंगे, अर्थात एक दशमलव चार एक चार दो तीन में से घटा देंगे, अर्थात तीन माइनस एक दशमलव चार एक चार दो कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा कितना, कितना आंसर आएगा इसका, तो एक दशमलव पाँच आठ पाँच आठ इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, आप घटा कर देख लीजिएगा। तो ये थी दोस्तों आज की बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। यदि आपको पसंद आता है तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।